जानिए क्यों 12 शतक जड़ने के बाद टेलर ने मागी क्रो से माफी नमस्कार दोस्तों आप सभी का हर्दिक स्वागत है हमारे इस चैनल पर जिसके बाद उन्होंने अपने मेंटर के लिए प्रातना की और माफी मांगी टेलर का ये अठार्मा शतक है जिससे उन्होंने क्रो के 17 शतक के आकड़े को पीछे छोड़ दिया है उनके करियर का ये तीसरा दौरा शतक भी है इस बलेवाज ने क्रो की भविश्यवानी सही ये अठार्मा शतक, 2017 में जड़ा था उसके करीब दो साल बाद उन्होंने 18 शतक जड़ा है टेलर ने कहा कि मैंने क्रो से कहा कि मुझे माफ कर दीजिए, मैंने यहां पहुंचने के लिए इतना समय लिया, उन्होंने कहा जम मैंने क्रिक्ट खेलना शुरू किया था तो 17 इत इसरे और चौते दिन के खेल के बार नुज़लेंड मजबूत स्थिती में है। बागलादेश के पहली पारी में 211 रर्ण पर सिमट कई। निज़लेंड ने पहली पारी में 6 विकट पर 432 रर्ण गोशित कर दी। दोस्तो अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आए तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजी और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरे आपके ल आते रहते हैं धन्यवाद